हे गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे आपके चैनल पे At Mix में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले ten problem of beagle dog breed के बारे में। अगर आप लेने की सोच रहे हैं या फिर आपके पास है तो ये प्रॉब्लम के बारे में आपको जानना जरूरी है ताकि आप अवेयर रहे और उन बातों का ध्यान रख के आप अच्छा beagle dog ब्रीड ले सके। इसके अलावा बहुत सारे प्रॉब्लम्स के बारे में मैंने वीडियो में बताया, लैब्राडोर, जर्मन शेफर्ड और भी बाकी डॉग, तो वो आपको आई बटन में एंड स्क्रीन में मिल जाएंगे। तो ये वीडियो को लाइक शेयर जरूर से करना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली प्रॉब्लम है, अगर आपको एक ऐसा नीड, ऐसा डॉग ब्रीड चाहिए, ऐसी नीड है आपकी, जैसे कि ये गार्ड पर्पस के लिए चाहिए, वॉच डॉग के लिए चाहिए, तो ऐसे में beagle dog breed अच्छा ब्रीड जो आपके पास ऑप्शन नहीं है, क्योंकि अगर ये वॉच डॉग भी बन जाता है तो थोड़ा बहुत बार करेगा और फिर अपने आप उसके स्ट्रेंजर के साथ घुल मिल के उसके साथ खेलने लगेगा। तो आप बोल सकते हो फ्रेंडली टाइप के डॉग ब्रीड ये बन जाता है। तो सबसे पहली प्रॉब्लम है। जो दूसरी जो प्रॉब्लम आती है मेन, वो है कि अलोन, अकेला रहना। जो beagle dog breed है उसे अकेला रहना काफ़ी ज़्यादा पसंद नहीं है। वो फैमिली के साथ, किसी और पर्सन के साथ या फिर कोई आपका ब्रदर हो, मदर हो या सिस्टर हो, उनके साथ रहना उनको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर वो अकेले रहते तो वाउल करते, चिल्लाने लगते, उनको गुस्सा आता है तो कोई चीज़ें तोड़ते, कभी फाड़ डालते, कभी तकिए फाड़ेंगे, ऐसी सारी चीज़ें वो अकेले में करते हैं। जो थर्ड प्रॉब्लम आती है वो है कि फूड। आपको पता है beagle काफ़ी ज़्यादा खाने के शौकीन होते हैं। उनको अगर आप कुछ भी एक भी हैबिट लगा देते हो तो जल्दी से वही हैबिट उसको फॉलो करते, चाहे वो घर का खाना हो या फिर डॉग फूड हो या फिर नॉन वेज वगैरह हो। कभी कभार लोग ग्रेवी ज़्यादा देते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा खा लेता है और उसके कारण ओवरवेट हो जाता है। beagle कभी भी आपको ना नहीं बोलेगा खाने के मामले में, आप जितना दोगे उतना वो अच्छे से खाएगा, बच्चा कुचा हो तो थोड़ी देर में बाद भी खा लेगा। इसके कारण वो ओवरवेट हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा मोटा हो जाता है और फिर एक्टिविटी नहीं करता, तो वो एक प्रॉब्लम बड़ी बन सकती है। जो चौथी प्रॉब्लम आती है वो है कि हेल्थ इशू क्या आते हैं। जो ये beagle dog breed है उसको अगर आप एक्टिविटी नहीं कराते, अच्छे से देखभाल नहीं करते, केयर नहीं करते, तो जैसे हिप डिस्प्लेसिया, बोन की प्रॉब्लम हो गया, डॉग बीमार पड़ जाना, ऐसे सारे हेल्थ इशू डॉग को हो सकते हैं। इसलिए उसकी केयर और रेगुलर चेकअप करने के लिए आपको डॉक्टर के पास उसको जरूर से ले जाना पड़ सकता है। जो पांचवी प्रॉब्लम आती है, आप बोल सकते हैं कि एक्टिव beagle dog breed काफ़ी ज़्यादा एक्टिव डॉग ब्रीड होते हैं। आप देखोगे उसको अगर आप कहीं छोड़ोगे तो वो यहाँ वहाँ घूमने लगेगा, इधर उधर भागने लगेगा, कहीं किसी के साथ जाएगा, खेलने लगेगा, काफ़ी ज़्यादा दौड़ धाम करता है। तो ऐसे में अगर आपका छोटा घर है तो आप सोच रहे हो कि मैं छोटा डॉग ब्रीड लाऊं और वो अच्छे से रहेगा, तो आपकी गलतफहमी हो सकती है, क्योंकि उसको एक्टिविटी करने के लिए थोड़ी बहुत स्पेस की जरूरत होती है और रेगुलर वॉक और उसको आपको जरूर से ले जाना पड़ेगा, ताकि जितना वो एक्टिव रहे उतना उसका एनर्जी है वो एब्जॉर्ब ना हो सके। क्योंकि बैठे बैठे अगर वो कुछ नहीं करेगा, आप उसको घुमाने फिराने ले जाओगे, एक्टिविटी नहीं कराओगे तो बीमार हो जाएगा, सैडनेस हो जाएगा, डिप्रेस हो जाएगा। जो सिक्स प्रॉब्लम आती है वो है कि वेल डिसिप्लिन। अगर आप एक beagle dog breed ले रहे हो और आप उसको डिसिप्लिन में ट्रेनिंग नहीं देते, उसको सोशलाइज नहीं करते, तो आउट ऑफ कंट्रोल भी हो जाएगा, आपकी बात नहीं मानेगा। आप कितने भी ऑर्डर करो उसको यहाँ आओ वहाँ जाओ तो वो नहीं मानेगा, अपनी मनमानी करेगा। इसलिए beagle अगर लेते हो आप तो उसको वेल डिसिप्लिन में रखना पड़ता है, एक्टिविटी करानी पड़ती है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, उसको जो काफ़ी ज़्यादा लाड़ प्यार करते हैं, काफ़ी क्यूट होता है, स्मॉल होता है, अच्छा होता है, तो इसके कारण लोग ज़्यादा करके उसको लाड़ प्यार में उसको बिगाड़ देते हैं और फिर वो कुछ भी ऑर्डर नहीं मानेगा, कुछ भी सुनता नहीं है, अपनी मनमानी करता है। उसको बचपन से आपको ट्रेनिंग देनी होगी और जैसे जैसे धीरे धीरे बड़ा होता जाता है उससे उसे नई नई एक्टिविटी, नया नया कुछ सिखाना पड़ेगा, तब जाके वेल डिसिप्लिन में और मेंटेन रहेगा।
तो जो हमारी प्रॉब्लम नंबर सेवन है वो है नुकसान करना। डॉग को जो beagle dog को बाइट करना या फिर चबाना काफ़ी ज़्यादा पसंद होता है, तो बहुत सारे लोग उसके लिए अलग से टॉय ला के रखते हैं, बट जिनके पास टॉय नहीं होते उनको कुछ देते नहीं डॉग को, तो ऐसे में वो घर की चीज़ें लकड़े तोड़ना या फिर चप्पल सैंडल वगैरह तोड़ना या फिर कुछ ना कुछ आपके घर में नुकसान करेगा, क्योंकि उसको हैबिट होती है कुछ ना कुछ चबाने के लिए, कुछ ना कुछ खेलने के लिए चाहिए, क्योंकि वो एक्टिव काफ़ी ज़्यादा ब्रीड होता है, एनर्जी से भरा होता है, तो उसकी एनर्जी कहीं ना कहीं उसको खर्च करनी होती है, इसलिए वो कभी कभार बाइट करता है, कुछ तोड़ता है। तो ऐसे में उसको खिलौने या फिर टॉय ला के आपको देना ज़रूरी है। जो प्रॉब्लम नंबर एट है वो है कि आपको देखो कि एनवायरनमेंट जैसे जैसे चेंज होगा उसमें आपको beagle का काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना पड़ सकता है, क्योंकि उसका कोट होता है, शॉर्ट कोट होता है, तो ठंडी के टाइम पे भी उसको आपको काफ़ी ज़्यादा केयर करनी पड़ सकती है, बरसात के टाइम में भी। गर्मी में वो आराम से एडजस्ट हो सकता है, बट ठंडी में और जो बरसात के मौसम में आपको उसको बहुत ज़्यादा केयर करनी पड़ सकती है। जो प्रॉब्लम नंबर नाइन है वो है कि डॉग को नहाना काफ़ी ज़्यादा पसंद नहीं है। beagle dog, कोई कोई ऐसे डॉग ब्रीड हो गए जिनको ही नहाना पसंद है, बाकी अगर आप beagle dog को नहलाओगे तो यहाँ वहाँ भागेंगे, नहाएंगे नहीं, वेल मेंटेन नहीं रहेंगे, जिसके कारण कभी कभार उसके अंदर से बैड स्मेल भी आना चालू हो जाती है। तो उसका आपको ध्यान रखना है, रेगुलर उनको मेंटेन रखना है, नहलाना है और हमेशा बाहर से घर पे आते हो तो उसको पाव भाव या फिर उसका शरीर अच्छे गीले कपड़े से या सूखे कपड़े के साथ अच्छे से साफ कर लेना है। जो प्रॉब्लम नंबर टेन है वो है कि डॉग का स्किन एलर्जी। अब beagle के ऊपर कभी कभार beagle क्या होता है, पानी में जाके बैठ जाता है या फिर उसको ज़्यादा गर्मी लगती है तो ऐसे कोने में जाके बैठता है, तो उसके कारण उसको बॉडी के ऊपर फंगल इन्फेक्शन हो सकता है, बाल झड़ सकते हैं और शॉर्ट कोट होने के कारण कवर रेगुलर बाल भी निकलते तो आपको ब्रशिंग भी करनी पड़ सकती है। उसके जो कान है वो काफ़ी ज़्यादा बड़े होते हैं, तो कान के अंदर कभी कभार स्किन एलर्जी हो सकती है, इन्फेक्शन हो सकता है, इसलिए उसका कान भी अच्छे से साफ करने पड़ सकते हैं। तो ये आपको काफ़ी ज़्यादा मेंटेन में उनका ध्यान देना पड़ सकता है। तो आशा करता हूँ ये टेन प्रॉब्लम आपको जरूर से beagle के बारे में अच्छे लगे होंगे। तो इनका अगर आप सॉल्यूशन लाते हो तो beagle dog breed आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा डॉग ब्रीड हो सकता है। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से करना।